नमस्कार, आप देख रहे हैं LiveCities और मैं हूं आपके साथ साहेब अली।
और मैं हूं आपके साथ इंद्रमोहन।
Bihar Vidhan Sabha के Monsoon सत्र की कार्रवाई शुरू हो गई है, लेकिन सवाल तब पैदा होता है जब सदन की कार्रवाई में जो अहम आवाज उठाने वाले दल हैं, जिसे विपक्ष कहा जाता है, उसका नेता ही मौजूद ना हो। हम बात कर रहे हैं बिहार में नेता प्रतिपक्ष Tejashwi Yadav की। Tejashwi Yadav इस विधानसभा के Monsoon सत्र की कार्रवाई में शामिल होने नहीं पहुंचे। क्या कुछ लब्बोलुबाब है, हम समझेंगे हमारे सहयोगी से, किस तरह से देखा जाए।
देखिए, अभी तक जैसे लोगों को याद है कि ये शायद पहला ऐसा मौका है जब Monsoon सत्र की शुरुआत हुई और नेता प्रतिपक्ष गायब हो गए। Tejashwi Yadav से आप एक तरीके से यूं कहें कि बिहार में जिस तरीके से लालू परिवार राजनीति कर रही है, तो उस राजनीति करने में अगर किसी के पास धरोहर संभालने की जिम्मेदारी थी तो वो Tejashwi Yadav के पास थी। और कहीं ना कहीं भले ही आप चुनाव हारे हो, लेकिन जिन लोगों ने उन्हें वोट किया है, अभी भी अस्सी विधायक उनके हैं, तो यह सोचना चाहिए था कि उसके लिए तो आपको प्रेजेंट होना ही होगा। बार बार ये कहा जा रहा है कि उनकी तबीयत ख़राब है, एक महीने पूरे गुजर चुके हैं। अगर आपकी तबीयत ख़राब है तो आप किसी तरीके का मैसेज छोड़ सकते थे, आप बता सकते हैं। अगर आप उनके विधायकों से पूछेंगे तो उन्हें भी जानकारी नहीं, सीनियर नेताओं से पूछेंगे उन्हें भी जानकारी नहीं। तो इस लेवल पे अगर देखा जाए तो ये काफ़ी गैर जिम्मेदाराना जैसा लगता है। ऐसा लगता है कि आपका सेनापति ही बहुत कमज़ोर है, उसमें दम नहीं है आपसे टकराने का और उसके पास सवाल नहीं है। बहुत अच्छा मौका है Monsoon सत्र जिसमें आप सवाल उठा सकते थे सरकार से। और बिहार में जिस तरीके से पिछले महीने जो कुछ भी घटा है, यहाँ मुजफ्फरपुर में खास करके जो पूरे विश्व की नज़र थी मुजफ्फरपुर की घटना पर, पूरी केंद्र सरकार तक हिली हुई थी, और उसे लेकर अगर आपके राज्य में ही आप विधानसभा में आप नेता प्रतिपक्ष हैं, सवाल नहीं उठा पा रहे, तो एकदम से ये जाता है कि ये गैर जिम्मेदाराना चीज़ है। आपको आना चाहिए था, आपको सवाल उठाना चाहिए था, आपको बात करनी चाहिए थी, आपको अपने विधायकों से आप आप ये भी सोचिए कि हर विधानसभा सत्र से पहले विपक्षी दल के भी विधायक दल की बैठक होती है, जिसमें यह तय होता है कि क्या रणनीति होगी, कैसे वो सरकार को घेरेंगे, क्या करेंगे, कौन कहाँ सिटिंग अरेंजमेंट करेगा, क्योंकि विधानसभा के अंदर सब कुछ सिर्फ आंखों के इशारे पर ही होता है। नेता इस तरीके से फील्डिंग करते हैं कि आंखों से इशारे से ही समझ जाते हैं कि किसे अपनी चेयर से उठना है, किसे सवाल करना है, कौन सवाल पूछेगा, कौन कैसे जाएगा, कौन अपना लेटर डालेगा। लेकिन अब आप देखिए कि यहाँ कहीं भी कोई रणनीति नहीं हुई, जबकि ऐसा नहीं है कि राजद में सीनियर नेताओं की कमी है। अगर Tejashwi Yadav चाहते तो किसी सीनियर नेता को यह जिम्मेदारी दे सकते थे। अब्दुल बारी सिद्दीकी हैं कि ठीक है, आप हमारी तरफ से आप ही, अगर मैं अनुपस्थित हूँ तो आप सवाल उठाइए, लेकिन किसी के पास जिम्मेदारी नहीं। सबको अब जितनी भी बाइटें आई हैं राजद के विधायकों की, सबकी अपनी अपनी अलग अलग राय है।
तो यहाँ से यह सवाल उठने लगा है कि आखिर तेजस्वी यादव इतना गैर जिम्मेदाराना व्यवहार कैसे दिखा सकते हैं।
बिल्कुल। तो तेजस्वी यादव आखिर इतना कुछ बदलाव कैसे आ गया? आपको याद होगा जब शुरू शुरू में सरकार बनी थी महागठबंधन की, बिहार में नीतीश कुमार साथ थे और राजद भी साथ में था। उसके बाद जब अलग हुए, वो एनडीए में शामिल हो गए एक बार फिर से, उसके बाद जब नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव आमने सामने होते थे नीतीश कुमार और वो, तो किस तरह से गरज से सवाल, आखिर वो कौन सी परिस्थिति हो गई?
बिल्कुल, कभी भी कोई ऐसा मौका नहीं आया जब तेजस्वी यादव ने नीतीश कुमार को नीतीश कुमार जी या हमारे मुख्यमंत्री कहा हो। हमेशा पलटू चाचा ही कह के उन्होंने संबोधित किया, चाहे वो ट्विटर हो या लोकसभा चुनाव हो या आप बिहार की राजनीति में ही उन्होंने जब भी कटाक्ष किया तो पलटू चाचा कहकर ही किया।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल
लेकिन अब जब पलटू चाचा को उनको घेरने की बारी थी तो वो गायब हो गए। ऐसे में सवाल कई उठता है। देखिए, यहीं पर बेसिक फर्क नजर आता है लालू यादव की राजनीति में और तेजस्वी यादव की राजनीति में। तेजस्वी यादव और लालू यादव में सबसे बड़ा फर्क यह है कि लालू यादव कभी भी हार नहीं मानने वाले नेताओं में से थे, वो कभी भी नहीं हारे।
बिल्कुल
जब इतनी विकट परिस्थिति थी, उस विकट परिस्थिति में उन्होंने अपने बेटे को उप मुख्यमंत्री बना दिया। सोचिए, वो चुनावी गठबंधन जो था उस वक्त ये कहा जा रहा था कि अगर लालू यादव अकेले चुनाव लड़ेंगे तो वो खत्म हो सकते थे, लेकिन नीतीश कुमार के साथ ऐसी परिस्थिति बनी, गठबंधन कर लिया और सरकार बना दिया, सीटें जीते सबसे ज़्यादा। तो लालू यादव वो नेता हैं जो कहीं से भी वो बने रहते हैं, उन्हें राजनीति करनी आती है, उन्हें पता है कि राजनीति करने के लिए उन्हें क्या करना है, कैसे उन्हें राजनीति में बने रहना है। लेकिन आप तेजस्वी यादव को देखिए, एक लोकसभा चुनाव में हार हुई है और इस तरीके से उन्होंने बिस्तर पकड़ लिया कि उठकर विधानसभा तक नहीं पहुंच पा रहे हैं।
बिल्कुल।
ये बहुत बड़ा सवाल उठता है कि आप किस तरीके की राजनीति कर रहे हैं। दूसरी तरफ महागठबंधन ने भी उन्हें नेता चुना था, पांच दल एक साथ आए थे, बहुत सारे लोगों की उनसे उम्मीद थी, रिजल्ट ऐसा नहीं आया। लेकिन अब वो लोग क्या करेंगे ये भी उन्हें पता नहीं। हर कोई अपनी अपनी राह चल रहा है, कांग्रेस अपनी राह चल रहा है, आरएलएसपी अपनी राह चल रहा है, हम अपनी राह चल रहा है, बीआईपी पार्टी अपनी तरीके से जो भी प्रदर्शन जहां भी करना हो वो कर रही है। लेकिन सवाल उठता है कि आखिर जिसकी आपको आवाज़ बननी थी विपक्ष की, अगर आपको याद हो तो अटल बिहारी वाजपेयी की एक बहुत मशहूर पंक्ति है कि लोकतंत्र को जिंदा रहने के लिए विपक्ष का जिंदा रहना जरूरी है।
बिल्कुल ज़रूरी है।
और विपक्ष अगर इस तरीके से बिस्तर पकड़ ले और कोई ये किसी को पता ही नहीं हो कि तेजस्वी यादव कहाँ है, तो बहुत सारे सवाल खड़े होते हैं।
बिल्कुल। और ये कहा जा रहा था जब तक विधानसभा का Monsoon सत्र शुरू नहीं हुआ था तब तक ये कहा जा रहा था, माना जा रहा था ऐसा कि तेजस्वी यादव गायब हैं, लेकिन हो सकता है कि स्ट्रैटेजी बना रहे हो, प्लान कर रहे हो कि किस तरह से विधानसभा कार्रवाई के अंदर वो नीतीश कुमार को, नीतीश सरकार को घेरें। लेकिन अब तो उनकी मां और बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री राबड़ी देवी भी अटपटा बयान दे रही हैं।
बिल्कुल, राबड़ी देवी का से जब आज पूछा गया कि तेजस्वी यादव कहाँ हैं तो उन्होंने पत्रकार को ही कहा कि आपके घर में। बिल्कुल ये गैर जिम्मेदाराना बयान है। एक तो वो राजद की सीनियर नेताओं में से एक हैं, बिहार की पूर्व मुख्यमंत्री रही हैं, तेजस्वी यादव की मां हैं, लालू यादव की पत्नी।
बिल्कुल बिल्कुल मुख्यमंत्री हैं, बिल्कुल,
आप समझिए कि कितनी सारी जिम्मेदारियों के साथ वो जब बयान दे इस तरीके से नेता, हाँ, जब वो खुद इस तरीके से बयान देती है तो सवाल उठना लाजमी है कि क्या आपको भी नहीं पता कि तेजस्वी यादव कहाँ हैं?
और खुद विधान परिषद में वो नेता विपक्ष भी हैं। बिल्कुल
अगर आपको पता है तो आप ये आप इस बयान के जरिए ये भी कहना चाहते हैं कि मीडिया आप ये सवाल ही ना पूछे कि तेजस्वी कहाँ है, तो आप सीधे तौर पे तेजस्वी यादव को क्या नकारने के लिए तैयार हैं कि क्या आपको लगता है कि नए हमें तेजस्वी को भूल जाना चाहिए, तेजस्वी यादव को छोड़ देना चाहिए?
ना पूछे।
देखिए, एक हम मीडिया के लोग हैं जो लगातार तेजस्वी यादव की बात कर रहे हैं, क्योंकि तमाम मीडिया घरों को लगता है कि अगर कहीं ना कहीं तेजस्वी यादव गायब हुए इस राजनीति से तो विपक्ष का वैक्यूम क्रिएट हो जाएगा, और विपक्ष नहीं होगा तो आप जब तक आप सरकार से सवाल नहीं करेंगे, आप सरकार के कामों का हिसाब नहीं लेंगे, तो आपको हिसाब देगा कौन, क्या सही हुआ क्या गलत हुआ।
बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल।
लेकिन राबड़ी देवी ने जिस तरीके से बयान दिया ये बिल्कुल गैर जिम्मेदाराना है, और तेजस्वी यादव के बारे में उन्हें तो जरूर जानकारी होगी कि वो कहाँ हैं, तो उन्हें ये बताना चाहिए था हाँ वो कब तक आएंगे।
जानकारी होगी, बिल्कुल।
अगर कोई बात नहीं, अगर आप कहते हैं कि वो अभी नहीं आएंगे तो आप खुद आगे बढ़कर जिम्मेदारी लें अपनी पार्टी के लिए, या किसी सीनियर नेता को आप जिम्मेदारी दें, लेकिन इस तरीके की बातचीत नहीं हो रही। आप बिल्कुल गैर जिम्मेदाराना अंदाज में कहते हैं कि आपके घर में होगा, वो किसके घर में है?
बिल्कुल, मुद्दे सवाल बहुत, जवाब बहुत से हो सकते थे, हो सकता है टाल जाती हैं या फिर कुछ ना बोलती, लेकिन वो आपके घर में है, ये गैर जिम्मेदाराना बयान हो सकता है और है भी। और इस बीच अगर हम बात कर लें, तेजस्वी यादव गायब हैं, उनको मुख्य बहुत बड़ी भूमिका दी गई थी पार्टी में कि किस तरह से टैकल करना है, वो विधानसभा की कार्रवाई में भी नहीं पहुंचे। लेकिन इस बीच तेज प्रताप यादव लगातार एक्टिव हैं, अपने पिता लालू प्रसाद से भी मिलाए हैं और अब तो सेना भी तैयार करने जा रहे हैं।
बिल्कुल, यहाँ से एक दूसरी चीज़ भी शुरू होती है कि क्या इनके घर का जो झगड़ा है उस वजह से भी तेजस्वी परेशान है कि घर का कलह शांत ही नहीं। और आप यह भी देखें कि अब यह लगभग तय हो माना जा रहा है कि ऐश्वर्या और तेज प्रताप का जो मुद्दा है अब वो सुधरने वाला नहीं है, अब कोर्ट में इन्हें जाना ही होगा, इनकी जो भी अर्जी है उस पर सुनवाई होगी।
बिल्कुल।
ऐश्वर्या राय बिल्कुल हाँ, अब अगर ऐश्वर्या राय का मुंह खुलता है, वह बम फटता है, तो लालू परिवार के लिए बहुत मुश्किल होने वाली है।
मुंह खोलेंगे तो
और ये भी कहा जा रहा है कि चंद्रिका राय भी RJD छोड़ सकते हैं।
विरोध करें। बिल्कुल।
अगर चंद्रिका राय ने RJD छोड़ी तो वो भी बहुत कुछ बोलेंगे। तो यहाँ से एक दूसरी मुश्किल शुरू हो जाती है तेजस्वी यादव, तेज प्रताप यादव और लालू यादव के लिए। अब ऐसे में सवाल उठता है कि क्या इसलिए भी तेजस्वी यादव नदारद हैं, वो चाहते हैं कि उन्हें तेज प्रताप के इस पूरे प्रकरण से अलग कर दिया जाए क्योंकि उन्हें लग रहा है कि इसकी वजह से मुझे क्षति पहुंच सकती है या पार्टी को दिक्कत हो सकती है, तो इस वजह से भी वो मिले। लेकिन बड़ा सवाल यह है कि तेज प्रताप ने जाकर अपनी पूरी बात लालू यादव को बता दी है, उन्होंने अपनी सारी बात रख दी है। उस मुलाकात में यह भी कहा गया कि दोनों बाप बेटे रोए भी हैं। उसके बाद अब इंतजार तेजस्वी का है कि क्या तेजस्वी जाकर मिलेंगे। जहां तक हमारे सोर्सेज ये भी कह रहे हैं कि कल तेजस्वी यादव सीधे रांची पहुंचेंगे, पहले वो लालू यादव से मुलाकात उनकी होने वाली है, उसके बाद वो वहां से फिर फ्लाइट लेकर पटना आएंगे।
बिल्कुल बिल्कुल। सेशन में। बिल्कुल।
तो अभी इंतज़ार और करना होगा। लेकिन सवाल यहाँ से कई सारे खड़े होने लगे हैं तेजस्वी यादव को लेकर कि तेजस्वी यादव अपने दिल की बात कह क्यों नहीं रहे हैं। वो अपने पिता तक अपनी बात पहुंचाएं, अपने भाई तक पहुंचाएं, अपने घर का जो कलह है उसे शांत करें। साथ ही जो बात कही जा रही थी कि वो दिल्ली में है, अपना इलाज करा रहे हैं, लेकिन अगर आप सूत्रों से माने तो लगातार ये कहा जा रहा था कि दिल्ली के साथ वो रिश्ते सुधारने में लगे हुए हैं। कहीं ना कहीं ये कोशिश की जा रही है कि दिल्ली के साथ RJD के रिश्ते सुधर जाएं, तो एक कयास यह भी लगाया जा रहा है। दूसरा जो सबसे अहम बात निकलकर सामने आती है, Tejashwi yadav अगर सवाल नहीं उठाते तो यह भी तो चीज़ शुरू होती है कि क्या Tejashwi yadav Nitish Kumar को घेरना नहीं चाहते, क्या वो नीतीश कुमार पर क्वेश्चन नहीं उठाना चाहते, क्या कोई Soft कॉर्नर है नीतीश कुमार के लिए फिर से उनके पास कि वो चाहते हैं कि नहीं, उनकी रणनीति का भी ये हिस्सा है कि नहीं हम नीतीश कुमार की सरकार को घेरेंगे ही नहीं, ताकि आगे आने वाले दिनों में अगर कोई ऐसे चांसेस बनते हैं तो वह रास्ता खुला रहे। तो सवाल अब कई सारे खड़े हो रहे हैं Tejashwi yadav के सिर्फ ना आने के। हमें, आपको, जनता को, सबको इंतजार है कि Tejashwi yadav कब आएंगे। और ये एक बड़ा सवाल भी है कि किसी राज्य का नेता प्रतिपक्ष हाँ अगर गायब हो गया और जिसके बारे में जानकारी नहीं है, लगातार बीजेपी के नेता कहते हैं कि ठीक है आप एफआईआर दर्ज कराना चाहिए, लेकिन हाँ ऐसे में सवाल उठता है कि वो सच में गायब है और अगर किसी को जानकारी नहीं तो जरूर उनके घर वालों को एफआईआर दर्ज करा देनी चाहिए कि Tejashwi yadav हैं कहाँ।
विपक्ष ही गायब,
और हमने तो पोस्टर भी देख लिए, लेकिन हाँ लेकिन अब सवाल उठता है और इंतजार करना होगा इन Tejashwi yadav के पूरे प्रकरण पे।
इक्यावन सौ रुपये।
देखिए, चर्चा अभी किस बात की नहीं है कि आखिर सवाल क्या उठाए जाएंगे, राजद किन बातों को लेकर सामने आएगी। सिर्फ अभी हमारे पास एक ही मुद्दा निकल कर आ रहा है, वो है चमकी का, कि चमकी के मुद्दे पर सरकार को घेरने की कोशिश विपक्ष कर रही है। यह मुद्दा सबको पता था, लेकिन इसके अलावा भी बहुत सारे मुद्दे थे, बहुत सारी विकास की योजनाएं थी जिसको लेकर विपक्ष को सवाल करना था, लेकिन बिना Tejashwi yadav की कोई ऐसी रणनीति अभी तक बनती हुई दिखी नहीं है कि ये कैसे सवाल करेंगे, कैसे आमना सामना होगा। हालांकि आज का दिन तो ऐसे ही निकलने वाला है, कल और परसों फिर कार्रवाई होनी नहीं है, तो इसके बाद देखना है कि क्या सोमवार तक Tejashwi yadav प्रेजेंट हो जाएंगे, क्या वो विधानसभा जाएंगे और क्या वो उसी पुराने क्लेवर में दिखेंगे हमें, या उनकी रणनीति में चेंजेस होने वाले हैं कि वो नीतीश कुमार को लेकर अब घेरने की रणनीति ना करें। तो देखना होगा बहुत सारी चीज़ें, लेकिन उस सबके जड़ में यही है कि Tejashwi yadav कब पटना लौटते हैं, बिहार की राजधानी में कब आते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल। तो क्या Tejashwi yadav धाराशायी हो गए हैं लोकसभा चुनाव के बाद जो परिणाम है? हो ये भी हो सकता है कि Tejashwi yadav पहुंचे ही ना, सब कयास है। क्या Tejashwi yadav के नहीं पहुंचने से कितना झटका पहुंचेगा, घातक होगा जो विपक्ष के नेता अगर गायब रहेंगे। जनता की गाढ़ी कमाई से सदन चलती है और उसमें सवाल पूछने वाला ही ना हो तो फिर क्या कुछ निकल करके सामने आएगा। फिलहाल विधानसभा की कार्रवाई शुरू होते ही मुजफ्फरपुर में हुए बच्चों की मौत के बाद शोक प्रकट किया गया है। राबड़ी देवी ने गैर जिम्मेदाराना बयान दिया है और यही अब तक के लिए अपडेट है। आप हमारे साथ बने रहिए, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए अगर अभी तक नहीं किया तो।
तो सब्सक्राइब कर लें और खबरों को डिटेल से पढ़ने के लिए LiveCities डॉट इन पर जाएं। धन्यवाद।
धन्यवाद।